नमस्ते भाई बहनों, आप सबको मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आज मैं आपको सुना रही हूँ श्रीमद् भागवत गीता दूसरा अध्याय। जरूर सुने, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और श्रीमद् भागवत गीता सबको सुननी चाहिए, पढ़नी चाहिए और हमारे, हम लोगों के छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं उनको छोटे से ही आदत डालनी चाहिए कि हमें भागवत गीता पढ़नी चाहिए। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो। radheradhe, हरिओम हरिओम। दूसरा अध्याय है। संजय ने धृतराष्ट्र से कहा, महाराज दया से भरा अर्जुन अश्रुपात से पूर्ण है। नेत्र जिसके ऐसे रुदन करता और विषाद से व्याकुल अर्जुन से भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे अर्जुन, ऐसे विकट युद्ध के समय तुझको यह दुख कहाँ से आया है? यह नीचों की बुद्धि तुझको नहीं चाहिए, यह नीचों की बुद्धि तुझको नहीं चाहिए। ऐसी बातों से न स्वर्ग मिलता है और न संसार में कीर्ति होती है। हे अर्जुन, यह तो नपुंसकों जैसी बुद्धि तुझको नहीं चाहिए और तू तत्व की बात भी नहीं समझता। हे परम परतप, हे प्रतप अर्जुन, हृदय से इस नीच बुद्धि को त्याग, उठ खड़ा हो। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। श्री कृष्ण भगवान के कमल मुख से ऐसे वचन सुनकर अर्जुन ने कहा, हे मधुसूदन जी, भीष्म और द्रोणाचार्य तो पूजा के योग्य हैं, इनकी तो पूजा करनी चाहिए तथा कोई भली वस्तु इन्हें भेंट करनी चाहिए। मैं इन पर बाणों की वर्षा कैसे करूँगा? बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। यह तो मे, यह तो मेरे महागुरु हैं, इनको मारकर मेरा कल्याण कहाँ से होगा? इंद्रियों के योग, इंद्रियों के योग के निमित्त मैं इन, इनका घात करूं तो इनको मारकर तो राज के भोग भोगूं, सो भोग जिनके रुधिर खून के साथ लिपटे होंगे। और यह भी निश्चित नहीं कि मैं जीत, कि जीत हमारी ही होगी, पर यह निश्चय है कि हमारे सम्मुख जो धृतराष्ट्र के पुत्र खड़े हैं, इनको मारकर हमारा कोई भला नहीं होने वाला है और न गुरु को मारकर मुझे मेरा कोई भला होने वाला है। और यह जो आपने कहा कि नीच बुद्धि को प्राप्त मत हो, जो भगवान आपने कहा कि नीच बुद्धि को प्राप्त मत हो, मैं नीच बुद्धि के पाप को नहीं जानता हूँ और मैं, मैं नीच बुद्धि के पाप को नहीं जानता हूँ और नहीं, और मैं ऐस, मैं ऐसा मूर्ख हो गया हूँ भगवान, जो धर्म अधर्म को भी नहीं समझ पाता हूँ, नहीं समझता हूँ। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। धर्म क्या है और अधर्म क्या है? हे प्रभु जी, मैं शिक्षा के योग्य हूँ और मन वचन कर्म से तुम्हारी शरण में आया हूँ।
हे प्रभु जी, मुझे मैं शिक्षा के योग्य हूँ, मुझे कुछ नहीं आता है, आप मुझे शिक्षा दो और शिक्षा योग्य बनाओ। मेरा मन वचन तुम्हारी शरण में आया है, जिससे मेरा कल्याण हो। निश्चय कर कृपया यह बात मुझसे कहो। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। प्रभु जी, इसी शोक से मेरी इंद्रियाँ सूख गई हैं, सो ऐसी कोई बात मैं नहीं देखता जिससे मेरा शोक दूर हो। हे भगवान, हे प्रभु जी, जो शत्रुओं को मारकर निष्कपट सारी भूमि का राज्य पाऊँ। वे भगवान, मेरे मन में कभी भी ऐसी नहीं आती है, ऐसी लालसा नहीं आती है कि मैं अपने सारे शत्रुओं को मारकर निष्कपट सारी भूमि का राज्य पाऊँ और देवलोक को स्वर्ग लोक और देव देवलोक जो स्वर्ग है उसकी राज्य सामग्री पाऊँ। मुझे ऐसी कोई चाह नहीं है, मेरी ऐसी कोई इच्छा नहीं है। सो पाऊँ उनकी राज्य और सामग्री पाऊँ तो भी इनको मारकर मेरा शोक दूर नहीं। अगर मैं इनको मार भी दूँगा तो मेरा शोक तब भी दूर नहीं होगा। भूमि के राज्य की दो तो बात ही क्या है, मुझे तो भूमि का राज्य भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, और इनको मार के मेरा मन भी शांत नहीं होगा। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो। संजय ने कहा, हे राजन, संजय ने कहा, हे राजन, हँसी के केशव जी से कहा कि हे गोविंद जी, मैं किसी भी प्रकार इनके साथ युद्ध नहीं करूँगा। अर्जुन ने कहा, हे गोविंद, हे केशव, मैं इन लोगों के साथ, अपने भाई बंधुओं के साथ किसी भी तरह से युद्ध नहीं करूँगा। यह कहकर अर्जुन चुप हो गया। संजय ने दृष्टि से कहा, हे राजा जी, ऐसे दुख को प्राप्त अर्जुन से श्री कृष्ण भगवान जी हंसकर बोले, हे अर्जुन, जो विवेकी पुरुष हैं वे किसी वस्तु की चिंता नहीं करते हैं, क्योंकि जिनके मारने की चिंता तूने की है वे तो वे तेरे कहे मारे नहीं जाते। क्या यह अभी उपजे हैं? नहीं, यह पहले भी थे, अब भी हैं और आगे भी रहेंगे। यह बोलने वाले आत्मा है जो वो अविनाशी है। देह की जैसी तीन अवस्थाएँ हैं, बाल अवस्था, यौवन अवस्था और वृद्ध अवस्था, वैसी ही चौथी अवस्था है मृत्यु। वैसी ही चौथी अवस्था मृत्यु है। ये देह के धर्म हैं। सो विवेकी पुरुष आत्मा को अविनाशी जानते हैं और देह का मरण ही धर्म है। यह जानकर बुद्धिमान किसी का शोक नहीं करते हैं। हे कुंती नंदन पुत्र, तुझे इंद्रियों का ज्ञान प्राप्त हुआ है। हे कुं हे कुंती नंदन पुत्र, तुझे इंद्रियों का ज्ञान प्राप्त हुआ है। सो यह ज्ञान सुख दुख और शीत उष्ण का दाता है। यह सुख दुख प्राप्त भी होता है और मिट भी जाता है। सुख दुख आता भी है और चला भी जाता है। तो इनका संहार कर, तो इनको मार। हे अर्जुन, हे श्रेष्ठ अर्जुन, जिनको इंद्रियों के सुख और दुख अपनी निश्चलता से चलायमान न कर सके, उन्हीं पुरुषों ने अमृत पान किया है, वही अमर हुए हैं।
हे अर्जुन, यह तो समस्त देह में आत्मा व्याप्त है, इसको तो अविनाशी जान। यह किसी के कहे मारा नहीं जाता और यह अंत है, यह अनंत है। शरीर उपजते भी हैं और इनका विनाश भी होता है, मगर आत्मा नित्य है। शरीर उपजता भी है और उसका विनाश भी होता है शरीर का, पर म, पर म, आत्मा नित्य है, अमर है। आत्मा हमारी न मरती है, वो आत्मा हमारी नित्य है और अमर है और निराकार है। यह कुछ खाता पीता भी नहीं और आत्मा की मर्यादा भी, आत्मा की मर्यादा भी नहीं कि कितनी है। इस कारण हे अर्जुन, युद्ध करके यदि कोई यह कहे कि मैंने इसे मारा, सो वह दोनों कुछ नहीं समझते। न कोई मेरा, न कोई मरा है और न किसी ने किसी को मारा है। आत्मा कैसा है, आत्मा कैसी है? यह न जन्मता है न मरता है। आत्मा हमारी न जन्मती है न मरती है। जो भी होता है इस शरीर को होता है। आत्मा अजर है और आत्मा अजर है, जन्म मरण से रहित, नित्य अविनाशी, ये शाश्वत है और पुरातन है और किसी के कहे मारा नहीं जाता। केवल शरीर मरते जन्मते हैं, इनका मरना ही धर्म है, परंतु मरना आत्मा का धर्म नहीं। आत्मा का धर्म कोई मरना नहीं है। बोलो कृष्ण भगवान की जय हो, बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो। दूसरे अध्याय में कृष्ण भगवान जी अर्जुन को समझाते हुए, हे अर्जुन, जिन्होंने ऐसे अविनाशी आत्मा को नहीं पहचाना वह पुरुष कहते हैं, वही पुरुष कहते हैं कि उनको, उसको हमने मारा या अमुक से, अमुक ने हमें मारा, उसने हमें मारा या अमुक ने हमें मारा। देह और आत्मा का संयोग अर्थात देह और आत्मा का संयोग अर्थात इकट्ठा होना किस प्रकार है, यह सुनो। जैसे पुराना वस्त्र हम उतार कर नया वस्त्र पहन लेते लिया जाता है, जैसे हम जैसे हम पुराना वस्त्र को उतार कर नया वस्त्र पहन लिया जाता है, इसी प्रकार आत्मा पुरातन पुरानी देह को छोड़कर नया देह लेता है। जैसे हम पुराने वस्त्र को उतार कर नया वस्त्र धारण करते हैं, इसी प्रकार पुरानी देह जो है उसे वो छोड़कर दूसरी देह में, नई देह में चली जाती है। आत्मा न शस्त्रों से काटा जाता है न अग्नि में जलाया जाता है। आत्मा ऐसी चीज़ है कि न शस्त्रों से जलाई जाती है, न अग्नि से जलाया जाता है, न यह जल में डूबा जाता है, डूबता है, न पवन ही इसे सुखा सकता है। आत्मा छेदने, काटने, जलने, डूबने और सूखने से रहित अविनाशी और सर्वव्यापी है। सर्वदेहों सर्वदेहों में भरपूर है। इसी से इसे निश्चल कहा जाता है। सनातन पुरातन है। आत्मा अवश्य है, आत्मा आत्मा अवैय है, किसी ने देखा भी नहीं, अचित्य है।
ये आत्मा को किसी ने देखा भी नहीं, ये तो अचित्य है। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। और अकर्ता भी है, कुछ काम काज भी नहीं करता। हे अर्जुन, जिन्होंने आत्मा को इस प्रकार जान लिया है, उसे किसी की चिंता नहीं है, उसे किसी की चिंता है। हे अर्जुन, जिन्होंने आत्मा को इस प्रकार जान लिया है, उसे किसकी चिंता है? यह सब मैंने तुझे आत्मा के विषय में बताया है। ये सब अर्जुन मैंने तुझे आत्मा के विषय में बताया है। महाभाव जो तुम महाभाव जो तो आत्मा को ऐसा न जाने तो भी किसी की चिंता न कर, क्योंकि जो जन्मा है वह निश्चय ही मरेगा। क्योंकि अर्जुन, कृष्ण भगवान जी बोलते हैं अर्जुन को, जो इस दुनिया में आया है, जो जिसने जन्म लिया है, वो ज़रूर मरेगा। जो मरेगा उसका जन्म निश्चय है, जो मरेगा उसका जन्म फिर दोबारा से निश्चय है। ऐसा जानकर चिंता न कर हे अर्जुन, ऐसा जानकर तू चिंता मत कर। अब और सुन, इन सभी भूत प्राणियों सा शरीरधारियों का आदि अंत नहीं है। इन सभी भूत प्राणियों का, शरीरधारियों का कोई अंत नहीं है कि कहाँ से आए हैं और कहाँ जाएंगे। यह बीच में ही दिखते हैं, यह बीच में ही दिखते हैं। जब शरीरों को छोड़ते हैं तो नहीं जानते कि कहाँ जाएंगे, कहाँ गए। जिसका आदि अंत न जाना जाए कि कहाँ से आए, कहाँ गए, उसकी चिंता क्या करें। इस भांति भी चिंता करनी उचित नहीं है। इस भांति भी चिंता करनी उचित नहीं है कि हमारी जो आत्मा है वो कहाँ से आई, किससे आई, कहाँ जाएगी। अब और सुन, इस बोलन इस बोलन हारे आत्मा को जो हम बोल रहे हैं, इस आत्मा को देखना चाहे सो आश्चर्य से देखना है और सुनना भी है तो आश्चर्य से। आश्चर्य क्या है? जिसका निर्णय न किया जाए। आश्चर्य क्या है? जिसका हमने कभी सोचा न हो, जिसका निर्णय न किया जाए कि यह क्या है, जिसके देह में रहते ही धर्म न जानिए कि क्या है। इस भांति चिंता नहीं करनी चाहिए। और एक बात आत्मा की निश्चय करके जान ले कि यह अविनाशी है। इस कारण से हे अर्जुन, तू किसी भूत प्राणी की चिंता न कर। हे अर्जुन, तू किसी भूत प्राणी की चिंता मत कर। तू क्षत्रिय है, युद्ध करना तेरा धर्म है। तू अपने धर्म से मत गिर, तू अपने धर्म से मत गिर अर्जुन। भगवान जी समझाते हैं, ऐसे युद्ध विषय तो क्षत्रिय के लिए दुर्लभ है। ये सभी योद्धा अपनी इच्छा से, ये सभी योद्धा अपनी इच्छा से आए हैं यहाँ युद्ध करने के लिए। स्वर्ग के द्वार इनके लिए खुले पड़े हैं। इस युद्ध के माध्यम से ही ये सब स्वर्ग को प्राप्त होंगे। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, बोलो बांके बिहारी की जय हो।
और यदि तू यह धर्म युद्ध न करेगा तो तेरा धर्म भी जाता रहेगा और कीर्ति भी जाती रहेगी। तू अपने धर्म और कीर्ति को खोकर पाप को प्राप्त होगा। जो लोग तेरी कीर्ति के गुण गाते हैं वह तेरी निंदा करेंगे। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। कि अब अर्जुन कुछ नहीं बलहीन है, अब अर्जुन कुछ भी नहीं है, बलहीन है। लोगों में लोगों में जिसकी निंदा हो ऐसे जीवन में तो मरण, लोगों में जब हमारी निंदा होगी तो ऐसे जीवन से तो मरण ही भला है। और जो योद्धा तुझसे डरते हैं, तुझको योद्धा और महारथी मानते हैं, वे ही तेरी निंदा करेंगे, तुझे बुरे वचन कहेंगे, तेरे पराक्रम तेरे पराक्रम की निंदा करेंगे। इसके उपरांत तुझे बड़ा दुख होगा। जो तो युद्ध में शरीर छोड़ेगा तो सीधा स्वर्ग को प्राप्त होगा। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो। अगर तो युद्ध में अपना शरीर छोड़ेगा तो सीधा स्वर्ग को प्राप्त होगा। दोहा है, रण में मरे तो स्वर्ग हो विजय हो महाराज, रण में मर रण में मरे तो स्वर्ग हो विजय हो महाराज। उर में करो विचार यह युद्ध होत धुन साज, उर में करो विचार यह युद्ध होत धुन साज। जो जीतेगा तो पृथ्वी के राज को प्राप्त करेगा। इसलिए हे अर्जुन, तू उठ खड़ा तू उठकर खड़ा हो और युद्ध कर। सुख और दुख तो सुख और दुख को एक समान जान, सुख और दुख को एक समान जान, सुख और हानि, सुख और दुख को एक समान जान, लाभ और हानि को एक समान जान कर युद्ध कर, तुझे पाप नहीं लगेगा। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो। निंदा तेरी करेंगे तेरे मित्रवर। कृष्ण भगवान जी अर्जुन को बोल रहे हैं, निंदा तेरी करेंगे तेरे मित्रवर, जो समझते थे तुझे अब तक निडर। धनुष रखा है दिखाने के लिए, बुजदिलों को बस डराने के लिए। हौसला दिल में जरा रखता नहीं, सुरमाओं से सुरमाओं से वह लड़ सकता नहीं। इसके बाजू में नहीं वो पहला सा असर, यह बात दुख की नहीं क्या हाल कर, यह बात बात यह दुख की नहीं क्या ख्याल कर। हे अर्जुन, यह मैंने तुझे सांख्य शास्त्र का मत सुनाया है। अब बुद्धि योग सुन कि यह कैसा है, इससे इसके सुनने समझने से जन्म मरण के बंधन कट जाते हैं। अब प्रथम तो मेरी बुद्धि सुन कि मैं अपने भक्तों के साथ कैसा हूँ। मेरे जो भक्त मेरी सेवा, पूजा, भक्ति, स्मरण भूलकर भी करते हैं, वे मुझे किसी भी रूप में स्मरण करें, आगे का, पीछे का पीछे का, आगे का, तब भी मैं समझ लेता हूँ कि मेरा भक्त मेरी प्रेम में मग्न होकर मेरे साथ बंधा है। इसको सूरत नहीं, इसकी साखी सुन। जैसे राम अवतार में भीलनी के भक्ति में प्रेम के साथ जूठे बेर भोजन किए श्री राम जी ने। हे अर्जुन, मेरी भक्ति देखने में थोड़ी थोड़ी है। हे अर्जुन, मेरी भक्ति देखने में थोड़ी है कि एक तुलसी दल अथवा पुष्पमाला मुझे अर्पण करें, अथवा एक बार नमस्कार करें, अथवा एक बार मेरा नाम लेवें, सो यह देखने में थोड़ी सी है, पर इसका फल बहुत बड़ा है। ऐसा मेरा भक्त जन्म मरण के बंधन को काटकर मेरे अविनाशी पद में विलय होता है। यह तो भक्त के साथ मेरी प्रीति है, सो कही है, और भक्ति का फल भी कहा है। अब जैसी भक्तों की साथ मेरी बुद्धि है, सो सुन। मेरे भक्तों को केवल एक मेरे चरण कमलों की सेवा साथ प्रीति है। चरण कमलों की सेवा साथ प्रीति है। मेरे बिना किसी दूसरे को नहीं मानते हैं और न मेरे नाम के बिना और कुछ मुख से कहते भी नहीं। यह सुनते हैं, केवल दृढ़ निश्चय है, और जिस जिनका निश्चय मेरे साथ नहीं, उनकी बात सुन, उनकी मति अनेक ओर भरमाती फिरती है। जिस ओर किसी ने लड़ाई, जिस ओर किसी ने लगाई उसी ओर लग गई, और जिस जिनका निश्चय मेरे साथ नहीं है वह कैसे हैं? वे मीठी वाणी के श्लोक पढ़ पढ़ कर श्लोकों लोगों को सुनाते हैं और दूसरे देवताओं की भक्ति का उपदेश करते हैं। वह अंधे मूर्ख अपने आप को पंडित कहते हैं। हे अर्जुन, वेद के विवाद से खुद भी भ्रमित हैं और लोगों को भी भ्रमित करते हैं, और इंद्रियों के भोगों में जिनकी कामना है, उन्होंने स्वर्ग को ही परम पद समझ रखा है। वे ऐसे कर्म करते हैं जिनके किए से बारंबार संसार के जन्म जन्म मरण होता है, जिनके करने से बहुत कष्ट हो, होता है, और जिस कर्म का तुच्छ फल मिले, स्वर्ग गए फिर स्वर्ग गए फिर गिर पड़े। ऐसे जो बुद्धिहीन हैं, जिनकी कामना इंद्रियों के भोगों में है, और वो जो संसार में अपनी प्रभुता चाहते हैं, इन बातों से बुद्धि अंधी हो गई है। इन बातों इन बातों को सोचकर बुद्धि अंधी हो गई है। जिस जिसकी जिसकी उनकी बुद्धि का निश्चय मेरे में लगता है नहीं, और निश्चय के लिए बिना परम सुख जो है समाधि परम कल्याण सो कभी नहीं मिलता। ये अर्जुन, अब वेद का वृत्तांत सुन। वेद की बुद्धि भी तीनों गुणों में है, परंतु आत्मा इन तीनों गुणों से अतीत है। कैसे है?
जहाँ शीत हो, उष्ण हो, न ही जन्म मरण हो, ऐसा जो आत्मा सत्य स्वरूप है और नित्य है, तू इसके साथ जुड़। आत्मा का सुख और इंद्रियों के भोगों के सुख में बड़ा भेद है। अब इसका दृष्टांत सुन। जैसे जल का पात्र, कुआं, तालाब, ढोबा, नदी, इसके विषय एक एक ही कार्य होए। कुएं में यत्नपूर्वक जल निकालकर ग्रहण पिया गया जाता है, पिया पिया किया जाता है, पर कुएं में स्नान नहीं किया जा सकता, वस्त्र भी नहीं धोए जाते हैं। तालाब ठोबे नदी में पाए पाए नदी तालाब ठोबे में न, तालाब ठोबे नदी में जाए तो वहाँ पीने का जल नहीं, स्नान करते हैं, वस्त्र धोते हैं। और जब महाप्रलय के सातों समुद्र एक हो जाते हैं, ऐसे अंत जल में भली भांति स्नान कर हो होए, जल पान भी हो, वस्त्र भी धोए। इस प्रकार आत्मा ब्रह्मा के साथ जुड़कर अनंत सुख पाता है। इस सुख को मेरे उपासक ब्रह्मा, नारद, तपस्वी सब जानते हैं। इसलिए हे अर्जुन, ऐसा जो आत्मा का सुख है, आत्मा का सुख उसके साथ जुड़ तेरा ही, तेरा जो क्षत्रिय है सो कर, फल कुछ न मांग, अर्थात फल की चिंता न कर, हार जीत एक समान जानकर युद्ध कर, हर्ष शोक से रहित हो। इसका नाम समता योग है। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। हे अर्जुन, ऐसे बुद्धि योग के साथ जुड़कर पाप पुण्य दोनों को काट डाल और बुद्धि योग कर आत्मा के साथ जुड़, इसका नाम कल्याण योग है। ऐसे जो विवेकी पुरुष हैं सो फल की किसी कर्म का नहीं वांछते, सो फल किसी कर्म का नहीं वांछते, मेरे साथ जुड़ते हैं। जो फल वांछते हैं वो नीच मति है। हे अर्जुन, जब तू मेरे साथ बुद्धि को निश्चल करेगा तब जन्म मरण के बंधन काट कर मेरे अविनाशी पद को प्राप्त होगा। हे अर्जुन, जब मोह के जाल से तेरी बुद्धि निर्मल होगी तब तू समाधि योग के सुख को जानेगा। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। श्री कृष्ण भगवान के वचन सुनकर अर्जुन ने पूछा, हे केशव जी, जिसकी निश्चल बुद्धि है कृपा कर उसके लक्षण कहें। उसकी बोली कैसी है, समाधि कैसी है, लोगों के साथ बात की भांति करता है, किस भांति करता है, लोगों के साथ किस भांति चलता है और बैठता है, किस भांति है, मैं कैसे समझूं कि वह निश्चल बुद्धि है। यह सुन यह सुनकर श्री कृष्ण भगवान बोले, हे अर्जुन, जिसकी कामना कोई बात करने जिसकी कामना कोई बात करने पर नहीं उठी, अपने आत्मा को पाकर संतुष्ट है, तो उसकी बुद्धि निश्चल जान। जिसकी देह को यदि दुख लगे तो चिंता न करे और सुख की इच्छा न करे। जिसका किसी से मोह मोह नहीं है और किसी का भय नहीं, किसी के साथ बैर नहीं और किसी पर क्रोध नहीं, आए, जिसको उसकी बुद्धि निश्चल जान, जिसे किसी से प्रीति नहीं, जिसे अप्रिय वस्तु पाकर शोक नहीं होता, जिसकी बुद्धि निश्चल जान, उसकी बुद्धि निश्चल जान, जिस जिसको लालच नहीं होता, जो कूर्म कछुए की तरह अपने हाथ, पाँव और मुख आदि सभी इंद्रियों को अपनी खोपड़ी में चढ़ा चढ़ा लेता है और जिससे सभी इंद्रियाँ विषयों के व्रज वर्ज से बाँध रखी है, उसकी बुद्धि तो निश्चल जान। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो। हे अर्जुन, यद्यपि विवेकी पुरुष इंद्रियों को जीतने का यत्न करता है, हे अर्जुन, यद्यपि विवेकी पुरुष होता है जो वो अपनी इंद्रियों को जीतने का यत्न करता है, तो भी इंद्रियाँ बलवान हैं। यह मन को डोर से चला देती है, यह मन को ढोर से चला देती है, मतलब मन को बहका देती है, कभी इधर कभी उधर। हे अर्जुन, इन इंद्रियों को तू वश में कर। अब श्री कृष्ण भगवान जी कहते हैं कि हे अर्जुन, तू अपनी इंद्रियों को वश में कर, किसी भी भांति वश में कर। सो सुन, मन का निश्चल चेता, मन का निश्चल चेता मेरे में रख। अपना जो मन का निश्चल चेता है वो मेरे को स्मरण कर, मेरे को याद कर। मन से ही इंद्रियाँ सुरजीत है। हमारा मन, हम अपने, हम मन से ही इंद्रियाँ सुरजीत हैं। सोई मेरे से निश्चल रख। जब इंद्रियाँ आप ही जीती आ जावेगी, इंद्रियाँ जब हम अपनी बस को अपने में करेंगे, इंद्रियाँ जिसकी वश में है उसे तो निश्चल बुद्धि जान। अब तो मेरे नाम, मेरे ध्यान के बिना कुछ बात चितवन करता है, उससे मनुष्य का किस भांति कार्य बिगड़ता है, ये सुन। जो मनुष्य विषयों की बात करे, उनका संग करे अथवा अपने मन में विषयों का ध्यान करे, तब विषयों का संग होता है। उस संग से मन में काम आदि भावनाएँ उपजती हैं। काम से क्रोध उपजता है, क्रोध से लोभ मोह और लोभ लोभ मोह से चैतन्य का नाश हो जाता है। बुद्धि नाश होने से उसका नाश हो जाता है। बुद्धि के नष्ट होने पर वह भी अन्य पशुओं की तरह पशु हो जाता है। इस कारण से मेरे भक्त संसारी मनुष्यों का संग कभी नहीं करते हैं। जो श्री कृष्ण भगवान जी के भक्त होते हैं वो मनुष्यों का संग कभी नहीं करते हैं। नाम की चितवना बिना और कुछ संकल्प नहीं करते हैं। यह मेरे भक्तों को मेरी आज्ञा है। अब अर्जुन, मेरे भक्त भोजन छा छादन के अंगीकार कैसे करें, सो सुन। जैसे ही मेरी आज्ञा से मिला वैसा ही शोक में से रहित होकर भोग लिया। और जिसके मन का निश्चल चेता मेरे मन में होता है, तिन पर कैसी कृपा करता हूँ। मेरी कृपा से तिनके तन और मन के छोटे बड़े जो दुख हैं उनका नाश हो जाता है।
मेरी कृपा से उनके छोटे बड़े दुख नाश हो जाते हैं, उनका मन अति प्रसन्न होता है। अब उनकी बात सुन जिनकी बुद्धि नास्तिक है। अब उनकी बात सुन अर्जुन जिनकी बुद्धि नास्तिक है। हे अर्जुन, नास्तिक बुद्धि किसको कहते हैं? जो कहते हैं कि परमेश्वर कहाँ है, किसने देखा है परमेश्वर को? तिसकी श्रद्धा में मेरे में नहीं लगती, मेरे में श्रद्धा लगे बिना शांति नहीं है और शांति के बिना कोई सुख नहीं है। नास्तिक बुद्धि सदा दुखी ही रहती है। हे अर्जुन, जो कोई इंद्रियां विषयों की ओर चले तिसके पीछे मन को न जाने देवे, उसकी बुद्धि कैसी है सो सुन। जैसे नौका नदी के परले किनारे चली जाती है, चलती है और पवन झकड़ आदि आता है तो नौका को इस तट पर नहीं लगने देती, जिधर किधर जिधर किधर जा लगती है। इसी प्रकार इंद्रियों के पीछे मन को न जाने दे, अपने इंद्रियों के पीछे अपने मन को मत भागने दो। इसलिए हे अर्जुन, प्रथम तो इंद्रियों को वश में कर। सबसे पहले तो अपनी इंद्रियों को, अपने मन को वश में कर। जिन पुरुषों ने इंद्रियों को अपने अर्थों के वर्ज बांध रखा है, अपने वश में किया हुआ है, उनकी बुद्धि निश्चल जान। हे अर्जुन, अब और सुन, मेरे स्मरण भजन की बातों का जो संवाद है, संसारी मनुष्यों को उनकी सूरत नहीं, तिनके बहाने मेरा भजन करता है। मेरी ओर से वे सो रहे हैं और संसार के विषयों में सावधान हैं, तिनके यह दिन होते हैं और जिनमें मनुष्य सोते हैं और संयमी सो जो मेरे भक्त हैं सो उन उस ओर से सो रहे हैं, तिनके बहाने संसार की बात रात्रि है। और जो भक्त हैं मेरे भजन में भजन में जागते हैं, सावधान हैं। मेरा मेरा जो पूर्ण भक्त है और उसके लक्षण सुन, जैसे समुद्र अपने जल से ऊपर और निश्चल है, वह कैसा है, जिसकी कामना मेरे भजन के बिना किसी को नहीं चाहती, ऐसा जो निष्प्रह और अवांछी निरंग निरहा निरहंकार ममता से रहित है, वह शांति पद में लीन है और शांति उसी लीन शांति उसमें लीन है। हे अर्जुन, यह मैंने तुझसे ब्रह्मा स्थिति कही है, जो ब्रह्मा में है तिसकी यह स्थिति है। जिसको यह स्वभाव प्राप्त हुआ है सो फिर माया के मोह में कभी नहीं फंसता है। माया के मोह में न मोह वो कभी मोह से कभी नहीं हो जाता। जिसको यह स्वभाव प्राप्त हो, हुआ है सो फिर माया के मोह से कभी नहीं मोहा जाता, क्योंकि वह माया के पार निर्वाण ब्रह्म पद में जा प्राप्त हुआ है। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो। radheradhe। और श्रीमद् भागवत गीता का दूसरा अध्याय समाप्त हुआ। उसके बाद मैं आपको सुनाऊंगी दूसरा अध्याय के महात्म्य हिंदी में, जरूर सुने। बोलो radheradhe radheradhe। जय श्री कृष्ण, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो।